उत्तर प्रदेश पुलिस में Constable यानी सिपाही के पदों पर भर्ती होने के बाद कितनी सैलरी मिलती है ये जानने की जिज्ञासा हर एक बच्चे में होती है। कितना एनपीएस कटता है, कितना आहार भत्ता मिलता है, कितना एचआरए मिलता है, कितना डीए, कितना टीए। तो इन सभी बातों की कंप्लीट जानकारी के साथ मैं इस वीडियो में आपके सामने उपस्थित हूँ। तो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती करने वाले सभी बच्चे जिनकी पदों की संख्या इस बार अगर देखी जाए तो बहुत अच्छी है, साठ हज़ार के आसपास, साठ हज़ार से थोड़ी ऊपर है। सभी बच्चों तक ये वीडियो पहुंचनी चाहिए ताकि उनको पहले से ये पता हो कि क्या सैलरी रहती है, कितना मूल वेतन रहता है, कितना पे स्केल है, ग्रेड पे कितना है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं, वीडियो को अंत तक देखिएगा, इसके बिल्कुल भी मत करिएगा, विथ प्रूफ के साथ। मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर मैंने सैलरी स्लिप के साथ ये आपको बताया और ये सैलरी स्लिप अगस्त 2023 की है। सैलरी स्लिप के साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि कितनी सैलरी मिलने वाली है या कितनी सैलरी मिलती है, कब कब मिलती है, ठीक है। तो सारी चीज़ों की शुरुआत कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस में अगर आप नागरिक पुलिस में यानी Constable पद पर तैनात होते हैं सिविल पुलिस में, तो इसका जो ग्रेड ग्रेड पे होता है वो 2000 का ग्रेड पे होता है। किसी भी जॉब का जितना ग्रेड पे होता है उससे लगभग 10 गुने से थोड़ा ज़्यादा जो मूल वेतन होता है, जिसे हम लोग बेसिक वेतन कहते हैं, तो वो बेसिक वेतन क्या बनता है Constable का 21,700। अब अगर मन में ये शंका आई कि अरे सर 21,700 में क्या होगा, तो सारी चीज़ें अभी और मैं धीरे-धीरे आपको समझा दूंगा और इतने बढ़िया तरीके से समझा दूंगा कि आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ध्यान से समझना। ग्रेड पे का लगभग 10 गुने से थोड़ा सा ज्यादा या थोड़ा से कम बेसिक वेतन, इसे मूल वेतन कहते हैं, वो बनता है। इसके साथ साथ अब लगता है इसमें सबसे पहले डीए। डीए का मतलब होता है महंगाई भत्ता। क्या होता है? महंगाई भत्ता। हर राज्य सरकार अपने राज्य कर्मचारियों को या केंद्र सरकार अपने केंद्र कर्मचारियों को हर साल महंगाई भत्ता देती है और ये महंगाई भत्ता हर वर्ष बढ़ता रहता है। जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है तो उसका भत्ता भी बढ़ता रहता है। जैसे अगर मैं बात कर लेता हूं कि उत्तर प्रदेश Constable भर्ती में, सिपाही भर्ती में आपके पास पहले वर्ष में अगर महंगाई भत्ता कितना होगा तो आपका 46% होगा, जो कि मूल वेतन का 46% होगा। तो अगर आपका मूल वेतन मान लीजिए मोटे मोटे तौर पर अगर 21,000 है या 21,000 को मैं 22,000 मान लेता हूं, तो इसका 46% लगभग लगभग आपको महंगाई भत्ता मिलेगा, जो तकरीबन 9,900 रुपए के आसपास बन जाता है, 9,902। इसको जब मूल वेतन में जोड़ते हैं तो ये वेतन वो वेतन होता है जो कि आपको इन हैंड सैलरी के रूप में दिखाया जाता है कि सर ये आपकी इन हैंड सैलरी है। कहते हैं ना कि इन हैंड कितना मिलेगा, तो ये आपको इन हैंड मिलेगा। कुछ बच्चे यही आते हैं, इनको यही जानना है कि इन हैंड सैलरी कितनी है भाई, तो उनके लिए मैं बता देता हूं कि इन हैंड सैलरी ये होती है उत्तर प्रदेश police constable में फर्स्ट जब आप ज्वाइन करते हैं, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ते हैं।
ट्रेनिंग के बाद की बात, जब आपको कहीं ना कहीं थाना मिल जाता है, थाने मिलने के बाद आपको रहने की बात होती है, तो ये होता है एक एचआरए, जिसको हाउस रेंट अलाउंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? House rent allowance. और ये हाउस रेंट अलाउंस उत्तर प्रदेश में सिटी के हिसाब से मिलता है। बोले सर कैसे सिटी के हिसाब से मिलता है? उत्तर प्रदेश में जहां जहां सिपाहियों की तैनाती होती है, उन जितने भी शहर हैं उनको तीन कैटेगरी में बांटा जाता है, ए, बी और सी। मान लीजिए ए कैटेगरी के शहर जैसे कौन कौन से हैं, जैसे कानपुर हो गया, लखनऊ हो गया, इलाहाबाद हो गया, वाराणसी हो गया, गोरखपुर हो गया, ये सब ए कैटेगरी के शहर हैं। तो जहां पर ए कैटेगरी के शहर हैं वहां पर अगर आप कांस्टेबल पद पर तैनात हैं तो आपको प्रति माह चौबीस सौ रुपये रहने के लिए दिया जाएगा। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप अगर चौबीस सौ रुपये रहने के लिए दे दिया जाता है तो आप अगर चौबीस हजार का कमरा ले लेते हैं, चौबीस हजार का कोई घर ले लेते हैं तो गवर्नमेंट इसके प्रति उत्तरदायी होगी। नहीं, आप चौबीस सौ का ले लीजिए, चौबीस हजार का ले लीजिए, चौबीस लाख का ले लीजिए, गवर्नमेंट की तरफ से आपको जो प्रति महीने भत्ता मिलेगा वो चौबीस सौ ही मिलेगा। ये सिटी ए के लिए है। इसी प्रकार से दूसरी कैटेगरी सिटी के लिए आपको जो एच आर ए मिलता है वो पंद्रह सौ मिलता है, और सी प्रकार की सिटी के लिए जो आपको एच आर ए मिलता है वो कितना मिलेगा, वो मिलेगा मात्र आठ सौ रुपये प्रति महीने। अब इसके बाद आप अपनी सैलरी अपने वेतन से जितना भी कटाना चाहें वो कटा के जहां मन है वहां रह सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से, राज्य सरकार की तरफ से आपको प्रति महीने सिटी को देखते हुए इतना ही हाउस रेंट अलाउंस मिलता है। ठीक है, ये बात मुझे लगता है आपको भरपूर तरीके से समझ में आई होगी। तो अब हम लोग बढ़ते हैं डीए। आप बोलोगे सर ये फिर से डीए आ गया, यहाँ पे भी डीए था, यहाँ पे भी डीए आ गया। ये डीए है डियरनेस अलाउंस, यानी महंगाई भत्ता। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है डियरनेस अलाउंस। और ये डीए जो है इसको बोलते हैं डेली अलाउंस। सर ये डेली अलाउंस कब मिलता है, इसकी बात अगर समझते हैं कि ये डेली अलाउंस कब मिलता है। अगर आप अपने सीमा क्षेत्र से, मान लीजिए कि आपकी तैनाती किसी एक थाने क्षेत्र में है और उस थाने क्षेत्र से आप आठ किलोमीटर जाकर अगर कहीं भी नौकरी करते हैं, कितने किलोमीटर दूर जाकर, आठ किलोमीटर दूरी पर जाकर अगर नौकरी करते हैं, कितना, आठ किलोमीटर, जैसे चुनाव ड्यूटी हो गई या कोई अन्य ड्यूटी हो गई, कहीं पर आपको शांति सुरक्षा व्यवस्था बहाल करने के लिए भेज दिया जाता है, तो अगर वो आपके डेस्टिनेशन से आठ किलोमीटर की दूरी पर है जहां पर आपकी तैनाती है, तो उसके बाद आपको, अगर आप शहर ए में हैं तो आपको तीन सौ नब्बे रुपये प्रतिदिन मिलेगा, प्रतिदिन एक्स्ट्रा, और ये मूल वेतन और इन सब के बाद। अगर आप शहर बी में हैं तो तीन सौ रुपये प्रतिदिन मिलेगा, और अगर आप शहर सी में हैं यानी तीसरी प्रकार की कैटेगरी में है तो आपको दो सौ चालीस रुपये प्रतिदिन एक्स्ट्रा और मिलने वाला है। ठीक है, साथ ही बात कर लेते हैं आहार भत्ते यानी भोजन की बात। आहार भत्ता क्या होता है? भोजन होता है। राज्य सरकार की तरफ से अगर आप Constable पद पर तैनात हुए हैं, सिपाही पद पर आप तैनात हुए हैं, तो आपको अट्ठारह सौ पचहत्तर रुपये प्रति माह भोजन का भत्ता भी गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है। इसके बाद आप इसके ऊपर जितना खाइए वो आपकी पॉकेट या आपके मूल वेतन से ही लगेगा, इतना गवर्नमेंट की तरफ से आपको दिया जाता है। उसके साथ साथ वर्दी का भत्ता तीन हजार रुपये प्रति वर्ष होता है, ये महीने का नहीं होता है, ये तीन हजार रुपये प्रति वर्ष गवर्नमेंट की तरफ से वर्दी का भत्ता दिया जाता है। बेसिकली दो प्रकार की वर्दियां होती हैं, एक गर्मी में पहनने वाली और एक जाड़े में पहनने वाली। तो इसको मेंटेन करने के लिए, ये वर्दी नई सिलाने के लिए, फटी पुरानी वर्दी या अनवर्दी को बदलने के लिए, ध्यान से सुनिएगा, वर्दी के बदलाव के लिए या उसके लिए आपको गवर्नमेंट की तरफ से, राज्य सरकार की तरफ से तीन हजार रुपये प्रति वर्ष देखने को मिलेगा। एनपीएस की अगर बात करें तो दस परसेंट आपका एनपीएस कटता है, सिम भत्ता आपको एक हजार रुपये मिलता है, ये चीजें होती हैं। अब बहुत सारे अभी भी मन में प्रश्न उठेंगे तो मैं आपको सैलरी स्लिप दिखाता हूं, उसके बाद एक चीज और भी दिखाऊंगा ताकि आपको चीजें बड़ी स्पष्ट हो जाए। ये मैं आपको बता रहा हूं कि अगस्त दो हज़ार तेईस की एक मतलब बच्चे की जो कि हेड Constable के पद पर तैनात है लखनऊ में, कहां पर, सिक्योरिटी विभाग में, उसकी बात करते हैं। तो अगर देखिए इनकी नौकरी को तकरीबन आठ से दस नौ साल हो गया है, क्योंकि अगर इनका बेसिक पे तैंतीस हजार तीन सौ है, जो कि बेसिक पे इक्कीस हजार सात सौ होता है ज्वाइनिंग के समय, और अगर इनका बेसिक पे तैंतीस हजार तीन सौ है तो इसका मतलब इनकी ज्वाइनिंग को काफी समय हो चुका है। तो अगर आप हेड Constable तक पहुंच जाते हैं तो मैं आपको ये बताऊं कि आपका बेसिक पे तैंतीस हजार है, इसमें आपका डीए कितना है, डियरनेस अलाउंस कितना है, तो इस बार इनका डियरनेस अलाउंस है तेरह हजार नौ सौ छियासी, जो कि बेसिक पे का छियालीस परसेंट या उससे कुछ एक दो परसेंट अप एंड डाउन होता है। इनका एचआरए है उनतीस सौ चालीस रुपए, उनतीस सौ चालीस रुपए यानी प्रति महीने उनतीस सौ चालीस रुपए देकर लखनऊ के कहीं पे भी रह सकते हैं। उनतीस सौ चालीस रुपए ही राज्य सरकार की तरफ से इनको दिया जाएगा, ना ज्यादा ना कम। अभी उनतीस हजार के कमरे में रहे, होटल में रहे, कहीं भी रहे, राज्य सरकार का उससे कोई लेना देना नहीं होगा। इसी तरीके इनको व्हीकल अलाउंस यानी कि गाड़ी का भत्ता भी दिया जाता है दो सौ रुपये। फूड अलाउंस देखिए अट्ठारह सौ पचहत्तर रुपये साफ साफ लिखा है। किट मेंटेनेंस एक सौ अट्ठासी रुपए। किट मेंटेनेंस का मतलब होता है वर्दी के मेंटेनेंस के लिए, ये है किट मेंटेनेंस का मतलब है वर्दी के मेंटेनेंस के लिए एक सौ अट्ठासी रुपए प्रति महीने आपको मिलेगा। देखिए इनका डिडक्शन जो हुआ है एनपीएस में चार हजार सात सौ नवासी हुआ है, जो कि इनके मूल वेतन का लगभग लगभग नौ परसेंट के आसपास है, नौ चौको छत्तीस, बल्कि दस परसेंट के आसपास आप मान लीजिए इनके मूल वेतन से, ठीक है।
उसी तरीके इनके इंश्योरेंस के लिए तीस रुपए और इनके जी I S S A V के लिए, एल आई सी कार्ड के लिए, मतलब इंश्योरेंस के लिए देखा जाए तो ये डिडक्शन हुआ है। इतने साल की नौकरी करने के बाद टोटल पे जो ग्रॉस पे बनता है वो बावन हजार चार सौ नवासी है, जबकि टोटल डिडक्शन जो कि एनपीएस का काटा गया है, जो कि हर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय का कटेगा जो स्कीम के तहत आएगा, लेना चाहे चार हजार आठ सौ चौंतीस। तो नेट पे जो उनकी नेट सैलरी बनी है वो कितनी बनी है अगस्त 2023 में सैंतालीस हजार छह सौ पचपन। नाम क्या है इनका, एम्प्लॉय कोड क्या है, ये सब मैंने हाइड कर रखा है, लेकिन वास्तविकता ये है कि ये होगा आपका बेसिक स्ट्रक्चर सैलरी का। अब कुछ बातें और भी इसमें छूट जाती हैं तो वो यहाँ पर जैसे लिख देता हूँ, जैसे वर्दी भत्ता मैंने अभी आपको बताया तीन हजार रुपये है, बीमा सत्तर रुपये है, एनपीएस मैंने आपको दिखा दिया, महंगाई भत्ता वर्ष में दो बार मिलता है, यानी डीए जो है डियरनेस अलाउंस, ये महंगाई भत्ता वर्ष में दो बार होता है, ठीक है, पहला वाला। उसके बाद इंक्रीमेंट छह सौ इक्यावन रुपए का होता है, वर्ष में एक बार होगा, हर साल आपका इंक्रीमेंट भी होगा, ये भी कंफर्म है। ये बातें वही लिखी हैं और कुछ और एक्स्ट्रा नहीं लिखा है। दीपावली भत्ता भी मिलता है सात हजार रुपए एक बार में, क्योंकि दीपावली साल में एक ही बार आएगी। एक्स्ट्रा पे क्या होता है, एक महीने का एक्स्ट्रा वेतन मिलता है, यानी बारह महीने की जगह तेरह महीने की सैलरी मिलती है उत्तर प्रदेश पुलिस में। सबसे खास बात यह होती है। एक सौ अट्ठासी रुपए जैसे मैंने आपको सैलरी स्लिप में दिखाया था कि यहाँ पर एक सौ अट्ठासी रुपए जो किट मेंटेनेंस है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग वर्दी का मेंटेनेंस कहते हैं, जो कि एक सौ अट्ठासी रुपए होता है। बाकी सारी चीजें मैंने आपको बताई। तो ये क्या था उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में कांस्टेबल का सैलरी स्ट्रक्चर, किस प्रकार से सैलरी बनती है और कितनी क्या चीज़ें होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, अच्छी लगी होगी, चीज़ें आपने समझी, जानी और मानी होंगी। तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसी प्रकार के छोटे-छोटे और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ मैं आपके सामने उपस्थित होता रहूंगा। जय हिंद।